Hi, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS Astrology. दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं सिक्स्थ, एट्थ और 12th house के बारे में। सिक्स्थ, एट्थ और 12th house. Sixth, eighth और 12th house के लॉर्ड की जब दशा चलती है तो ज्यादातर जिनके बर्थ चार्ट में ऐसी दशा चल रही है या चलने वाली है उन लोगों को काफी डर लगता है, क्योंकि जनरल तौर पे हम लोग ये सुनते हैं कि सिक्स्थ हाउस का संबंध है लड़ाई झगड़े से, कर्जे से, कोर्ट केसेस से। 8th house का संबंध है बड़े-बड़े ट्रांसफॉर्मेशन से, और 12th house का संबंध है लॉसेस से। तो जब इनकी दशा चलेगी तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। ऐसी भ्रांतियां हम लोगों के चारों तरफ बहुत ज़्यादा फैली हुई है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि सिक्स्थ हाउस, 8th house और 12th house के लॉर्ड की जब दशा चलती है तो एक्चुअल में क्या होता है। देखिए, दशा जो है, कोई भी प्लेनेट की अगर दशा चल रही है तो आपको ये देखना है कि सिक्स्थ हाउस, 8th house और 12th house का लॉर्ड कहां पर प्लेस्ड है और वो जिस राशि में प्लेस्ड है उस राशि के लॉर्ड की क्या पोजीशन है। दूसरा ये भी देखना है कि सिक्स्थ हाउस, 8th house और 12th house का लॉर्ड कहीं कंबस तो नहीं है, कहीं वक्री तो नहीं है, कहीं नीच का तो नहीं हो गया है, यानी अपने डेबिलिटेशन में तो नहीं है। ये सारी चीजें देखनी है। लेकिन अगर सिक्स्थ हाउस, 8th house और 12th house के लॉर्ड्स अगर आपस में एक्सचेंज करते हैं, या सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड 8th house में चला जाता है या 12th house में चला जाता है, 12th house का लॉर्ड सिक्स्थ हाउस, 8th house में आ जाता है, तो ये आपके लिए अच्छा साइन है। और sixth house, eighth house, 12th house के लॉर्ड अगर अपने एक्सल्टेशन में होते हैं, फ्रेंडली साइन में होते हैं और उनकी जो प्लेसमेंट है अगर वो बेनिफिक होती है, बेनिफिक प्लेसमेंट के बारे में मैं अभी आपको बताने वाला हूं कि अगर उनकी प्लेसमेंट अगर बेनिफिक होती है और वो जिस हाउस में बैठे हैं उस हाउस के लॉर्ड की प्लेसमेंट भी अगर बेनिफिक होती है तब रिजल्ट जो है वो बदल जाता है और रिजल्ट आपके फेवर में आता है। तो चलते हैं बोर्ड की तरफ और जानने की कोशिश करते हैं कि sixth house, eighth house, 12th house का लॉर्ड कहां पर प्लेस्ड होगा कि उसकी जो पोजीशन है आपके लिए अच्छी हो और आपको उससे बेनिफिट मिले। देखिए, सिक्स्थ हाउस, इसका संबंध डिजीज, एनिमी, डेप्ट्स, लड़ाई झगड़ा, वॉर, कर्जे से है। 8th house यानी ट्रांसफॉर्मेशन, 8th house यानी लॉन्जिविटी, 12th house यानी लॉसेस, आइसोलेशन, जेल, मॉनेस्ट्री। तो ये जरूरी नहीं कि ये सारी चीजें आपके साथ हों, ये जरूरी नहीं है। लेकिन sixth house, eighth house, 12th house के लॉर्ड्स अगर उनकी प्लेसमेंट ठीक नहीं होती है तब ये सारी चीजें आपके साथ हो सकती हैं। और अगर ये अपने डेबिलिटेशन में होते हैं यानी अपनी नीच अवस्था में होते हैं तब भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर नाइन्थ हाउस में जाता है, ये है आपका नाइन्थ हाउस, सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर नाइन्थ हाउस में जा रहा है, यहां से अगर नाइन्थ हाउस में जा रहा है तो ये भी आपके लिए अच्छी प्लेसमेंट है, बिकॉज ये अपने से फोर्थ अवे चला गया। और अगर सेवेंथ हाउस में आ रहा है तो अपने से सेकंड अवे चला गया, तो ये आपके लिए अच्छा हुआ। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर टेंथ हाउस में जाता है तो ये भी आपके लिए अच्छा है। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर टेंथ हाउस में जाता है तो ये अपने से फिफ्थ अवे चला गया, यानी सर्विस के थ्रू स्टेटस, सर्विस के थ्रू नाम और पोजीशन। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर गेन हाउस में चला जाता है, यानी सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर यहां पर आ जाता है तो कोर्ट केस, लड़ाई झगड़ा, fighting, enemies, job, ministry service, इन सब चीजों के थ्रू आपको गेन होगा। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर 12th हाउस में चला जाता है तो सिक्स्थ हाउस का संबंध एनिमीज से है, सिक्स्थ हाउस का संबंध आपके कर्जे से है, सिक्स्थ हाउस का संबंध आपकी बीमारी से है, और 12th हाउस का संबंध है लॉसेस से। तो एनिमी का लॉस, कर्जे का लॉस, बीमारी का लॉस, तो इसको बोलते हैं VipreetRajYoga. ये आपके लिए अच्छी पोजीशन है। और सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर 8th हाउस में आता है तो 8th हाउस का संबंध है ट्रांसफॉर्मेशन से, तो एनिमी के साथ ट्रांसफॉर्मेशन, बीमारी का ट्रांसफॉर्मेशन, अगर कोई बीमारी हुई है, ऑपरेशन होगा, बीमारी ठीक हो जाएगी। या जो आपके एनिमी हैं उनके साथ कुछ ऐसी घटनाएं घटेंगी जिसके चक्कर में मामला साफ। तो ये अगर सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड 8th हाउस में आ रहा है तो कुंडली में विपरीत राजयोग बन रहा है, अगर 12th हाउस में जा रहा है तब भी विपरीत राजयोग बन रहा है। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर फर्स्ट हाउस में आता है और फ्रेंडली साइन में है, अपने एक्जल्टेशन में है, तो आपको बेनिफिट करवाएगा। अगर फर्स्ट हाउस में आ रहा है, यहां पर अगर आ रहा है, फ्रेंडली साइन में है और बेनिफिक पोजीशन में है, बेनिफिक पोजीशन मतलब अपने एक्जल्टेशन में है, फ्रेंडली साइन में है और राहु केतु शनि से बचा हुआ है, तो आपको गेन करवाता है। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर सेकंड हाउस में आता है तो मॉनेटरी गेन करवाता है। लड़ाई झगड़ा, कोर्ट केस, इन सब चीजों से मॉनेटरी गेन आपको हो सकता है। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर यहां पर आता है थर्ड हाउस में, तो ये अपने से टेंथ अवे हो गया, यानी कोर्ट केस, लड़ाई झगड़ा, इन सब चीजों के थ्रू स्टेटस, बिकॉज ये अपने से टेंथ अवे चला गया। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर फोर्थ हाउस में आता है तो ये अपने गेन के एंगल में आता है, बिकॉज फोर्थ हाउस जो है वो सिक्स्थ हाउस से इलेवेंथ अवे है।
तो ये भी आपको गेन करवाएगा। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको गेन करवाएगा। कोई भी अगर आप इलेक्शन की तैयारी कर रहे हैं, फाइट कर रहे हैं, कुछ भी चीज़ ऐसी कर रहे हैं तो आपको गेन हो सकता है अगर सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर यहां पर आता है फोर्थ हाउस में। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर फिफ्थ हाउस में आता है तब भी आपके लिए बहुत अच्छा है, बिकॉज सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अपने से ट्वेल्थ अवे आया, यानी सिक्स्थ हाउस की चीजों का लॉस, एनिमी का लॉस, डिजीज का लॉस, डेब्ट्स का लॉस। तो सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड की पोजीशन का अच्छा होना बहुत जरूरी है। और आपको साथ साथ ये भी देखना है कि जैसे सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर सेवेंथ हाउस में आया है और सेवेंथ हाउस का लॉर्ड अगर अपने ओन साइन में है, या ये भी अपने गेन एंगल में जाके बैठा है या अपने एग्जल्टेशन में है, तो ये आपको बहुत ज्यादा गेन करवा सकता है। लेकिन अगर सेवेंथ हाउस के लॉर्ड की प्लेसमेंट अगर थोड़ी वीक है तो गेन तो होगा लेकिन थोड़ा कम होगा। इसी तरीके से सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर इलेवेंथ हाउस में आता है और इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड की पोजीशन बहुत अच्छी है, इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड अगर अपने ऑन साइन में है, अपने एग्जल्टेशन में है और उसका जो एंगल है वो भी बहुत अच्छा है, तो यहां सर्विस के थ्रू आपको मासिव गेन होता है, ज्यादा गेन होता है। सेम इसी तरीके से 8th हाउस का लॉर्ड अगर अपने से सेकंड अवे आता है तो अच्छी बात है, आपको गेन करवाएगा। 8th हाउस का लॉर्ड अगर टेंथ हाउस में आता है तो ये भी आपके लिए अच्छा योग है, सीक्रेट चीजों के थ्रू स्टेटस आपको मिलेगा। 8th हाउस का लॉर्ड अगर इलेवेंथ हाउस में आता है तो सीक्रेट नॉलेज का गेन होगा या सीक्रेट सोर्सेज आप अर्निंग करेंगे। 8th हाउस का लॉर्ड अगर 12th हाउस में जाता है तो 8th हाउस का संबंध है ट्रांसफॉर्मेशन से, 12th हाउस का संबंध है लॉसेस से, तो ट्रांसफॉर्मेटिव चीजों का लॉस, तो ये भी आपके लिए अच्छा है। तो कुंडली में आपके लिए VipreetRajYoga बन जाता है। 8th हाउस का लॉर्ड अगर फर्स्ट हाउस में आता है तो सीक्रेट नॉलेज का गेन होता है, लेकिन इसके लिए आपको यह भी देखना है कि 8th हाउस का लॉर्ड अपने फ्रेंडली साइन में है, अपने एग्जल्टेशन में है या किस पोजीशन में है, इसको भी देखना बहुत जरूरी है। 8th हाउस का लॉर्ड अगर सेकंड हाउस में आता है तो इनहेरिटेड प्रॉपर्टी और वैल्यू का गेन करवाता है। 8th हाउस का लॉर्ड अगर थर्ड हाउस में आता है तो यह भी अच्छी पोजीशन है, बिकॉज सीक्रेट चीजों को आप रिवील करते हैं, ट्रांसफॉर्मेटिव चीजों को आप रिवील करते हैं as a news anchor. Eighth house का लॉर्ड अगर फोर्थ हाउस में आता है तो इनहेरिटेड प्रॉपर्टी और वैल्यू के चक्कर में आपका सुख बनता है। 8th हाउस का लॉर्ड अगर फिफ्थ हाउस में जाता है तो सीक्रेट तंत्रा मंत्रास की आपको नॉलेज मिलती है। 8th हाउस का लॉर्ड अगर सिक्स्थ हाउस में आता है तो एनिमी का लॉस करवाता है और 8th हाउस की चीजों से गेन करवाता है, बिकॉज ये 8th हाउस जो है ये अपने से गेन एंगल में आ गया। 8th हाउस का लॉर्ड अगर सेवेंथ हाउस में आता है तो ये ठीक नहीं है, बिकॉज 8th हाउस का संबंध है लॉन्जेविटी से और सेवेंथ हाउस का संबंध है लॉन्जेविटी के लॉस से, तो ये ठीक नहीं है। दूसरा, 8th हाउस का लॉर्ड अगर सेवेंथ हाउस में आता है तो पार्टनरशिप मैरिज को ब्रेक कर सकता है। सेम इसी तरीके से 12th हाउस का लॉर्ड अगर फर्स्ट हाउस में आता है, 12th house का लॉर्ड अगर फर्स्ट हाउस में आता है, या 12th house का लॉर्ड अगर अपने ओन साइन में है, या सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर अपने ओन साइन में है, 8th हाउस का लॉर्ड अगर अपने ओन साइन में है, तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छा योग है। ये भी आपकी कुंडली में विपरीत राजयोग बनाता है और जब दशा चलती है आपको गेन होता है। सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड अगर फर्स्ट हाउस में आता है तो 12th हाउस से संबंधित चीजों से गेन होता है, यानी फॉरेन सेटलमेंट से गेन होता है, और जो भी आपकी इमेजिनेशन है, जो भी आप सोच रहे हो, उन सब चीजों से आप गेन कर सकते हो। 12th हाउस का लॉर्ड अगर सेकंड हाउस में आता है तो फॉरेन करेंसी का गेन करवाता है, विदेशी लोगों से आपको फायदा होता है। 12th हाउस का लॉर्ड अगर थर्ड हाउस में आता है तो 12th हाउस की चीजों को आप रिवील करते हैं, आध्यात्मिक चीजों को रिवील करते हैं। 12th हाउस का लॉर्ड अगर फोर्थ हाउस में आता है तो विदेशी सोर्सेज के थ्रू आपका घर बनता है, आपका सुख तैयार होता है। 12th हाउस का लॉर्ड अगर फिफ्थ हाउस में आता है तो विदेशी भाषा, विदेशी भाषा, विदेशी नॉलेज, उसका ज्ञान आपके अंदर आता है। या जो आपके बच्चे हैं, हो सकता है उनकी जो एजुकेशन हो वो कहीं बाहर जाके हो। 12th हाउस का लॉर्ड अगर सिक्स्थ हाउस में आता है तो लॉसेस का भी लॉस होता है, बिकॉज 12th हाउस का संबंध है लॉस से और सिक्स्थ हाउस का संबंध है एनिमी से, यानी एनिमी का लॉस हो जाता है। 12th हाउस का लॉर्ड अगर सेवेंथ हाउस में आता है तो आपका जो लाइफ पार्टनर है वो किसी दूसरे कल्चर का हो सकता है। 12th हाउस का लॉर्ड अगर 8th हाउस में आता है तो ये भी आपके लिए अच्छा है, जो आपके सीक्रेट एनिमीज हैं उनका लॉस होता है। 12th हाउस का लॉर्ड अगर 9th हाउस में आता है तो जो भी आपकी हायर एजुकेशन है वो हो सकता है बाहर हो, और जब 12th हाउस के लॉर्ड की दशा चले तो आपका स्टेटस बने, क्योंकि ये अपने से 10th अवे है। 12th हाउस का लॉर्ड अगर 10th हाउस में आता है तो 12th हाउस से संबंधित चीजों से गेन होता है, क्योंकि ये अपने से 11th अवे आ गया है। 12th हाउस का लॉर्ड अगर अपने से 12th अवे आता है तो लॉसेस का जो लॉर्ड है, जो आपका लॉस करवा रहा है, उसका भी लॉस हो जाता है, तो इसको बोलते हैं प्लस होना। तो ये आपके लिए अच्छा एंगल है। और 12th हाउस का लॉर्ड अगर 12th हाउस में है तो आपके लिए कुंडली में विपरीत राजयोग बनता है। तो इसके साथ साथ हमें यह भी देखना है कि sixth house, eighth house, twelfth house के लॉर्ड अगर फ्रेंडली साइन में है या अपने एक्जल्टेशन में है तो आपको गेन होगा, लेकिन अगर अपने डेबिलिटेशन में है, एनिमी साइन में है तो आपको लॉस भी हो सकता है। और अगर sixth house, eighth house, twelfth house के लॉर्ड अगर आपस में एक्सचेंज करके बैठते हैं तब भी आपको बेनिफिट होता है। साथ साथ में राहु, केतु और शनि की प्लेसमेंट को भी देखना बहुत जरूरी है। राहु, केतु और शनि की प्लेसमेंट अगर इनके साथ होती है तो मामला चेंज हो सकता है। सो गाइज, आज मैंने आपको बताया कि जब भी आपके बर्थ चार्ट में sixth house, eighth house, twelfth house के लॉर्ड की दशा चलती है तो डरने की जरूरत नहीं है। डरते क्यों हो भाई? जो होना है वो तो होगा, अच्छा होगा या बुरा होगा, तो डरना नहीं है।
ओके, तो अगर आप भी जानना चाहते हैं अपने सिक्स्थ हाउस, Eighth हाउस और 12th हाउस के बारे में, तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें, पर्सनली हमसे मिलना चाहें, तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू हमें मेल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और गाइज आप हमसे बात भी कर सकते हैं। So guys take care, love you all and good bye.